हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं आप सभी लोगों का एक नए वीडियो में। आज हम लोग बात करेंगे UPPSC यानी लोक सेवा आयोग। अभी आप सभी लोगों का एग्ज़ाम होना प्रस्तावित है, लगभग आपके पास एक हफ्ते का समय बचा हुआ है। तो जो लोग इस एग्ज़ाम में सम्मिलित हो रहे हैं उन्हें मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक और हार्दिक शुभकामनाएं। एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जब से आप लोगों ने सेंटर देखा है तो सेंटर इस बार बहुत ही ऊट पटांग दिया है, काफ़ी दूरी है, कुछ लोगों का तो 100 किलोमीटर से भी ज़्यादा दूर है। तो ऐसे में आप सभी लोग हतोत्साहित हो रहे हैं, कोई ईमेल कर रहा है, कोई कहीं कुछ। तो मैं आपको एक चीज़ बताऊं, आप लोग अपने माइंड को सेट करिए। देखिए, अगर 100% लोगों को एग्ज़ाम में जाना है तो उसमें से 30-35% लोग ऐसे होंगे जो लोग एग्ज़ाम छोड़ देंगे किसी कारणवश या फिर इतनी बड़ी दूरी देख करके या इतना ठंड देख करके। तो मान लीजिए आपने 35% लोग ऐसे हुए जिन लोगों ने एग्ज़ाम छोड़ दिया। 15% लोग तो ऐसे होते हैं जो लोग सिर्फ और सिर्फ तुक्के लगाने जाते हैं एग्ज़ाम में, ठीक है, तो उन्हें तो आप काउंट ही ना करिए। तो लगभग मान के चलिए 50% लोग निकल ही जाते हैं जो एग्ज़ाम नहीं देते हैं। मैं इस पीएससी की बात कर रहा हूँ। तो अब आपके पास बचे कितने लोग? सिर्फ 50%। तो आपका कंपटीशन सिर्फ इन 50% के लोगों से है। आपके चांसेस 50% ऐसे ही बढ़ गए। अगर मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप लोग 50% भी तैयार हैं तब भी इस एग्ज़ाम को स्किप मत करिए, सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है, मेरी बातें आप लोगों को समझ में आ गई हों तो मैं आगे बढ़ूँ। देखिए, जिन लोगों का admit card नहीं निकल पाया है वो लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। दो सर्वर हैं, सर्वर 1 और सर्वर 2, दोनों में से किसी पे भी क्लिक करेंगे तो आपका जो है admit card निकल जाएगा। अब इन 7 दिनों में जो आपके पास बचे हुए हैं इसमें आपको करना क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। आप लोगों ने तैयारी के दौरान शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे, बस उन्हीं शॉर्ट नोट्स का आपको रिवीजन करना है और नया कुछ नहीं पढ़ना है, कुछ नहीं करना है। ठीक है, कुछ भी नया मत पढ़िए, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करिए। रिवीजन किन चीज़ों का? पॉलिटी पे विशेष ध्यान दीजिए, मॉडर्न हिस्ट्री है, current affairs है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Current affairs को आपको कई कई बार रिवीजन करना है। ज्योग्राफी भी इंपॉर्टेंट है, इस पे भी आप ध्यान दीजिए, साइंस पे भी ध्यान दीजिए, इन्वायरमेंट, यूपी स्पेशल, इन पे भी ध्यान दीजिए। आजकल ट्रेंड थोड़ा सा UPSC जैसा होता जा रहा है UPPSC का, तो इसलिए आप लोगों को एशियंट हिस्ट्री और मिडिवल हिस्ट्री पे भी फोकस करना है। साथ में इकोनॉमिक भी आप लोग देख लीजिएगा। तो ये कुछ एक चीज़ें हैं शॉर्ट नोट्स में, आप अगर कोशिश करेंगे तो 7 से 8 दिन में आप इसको 2 से 3 बार रिवाइज कर सकते हैं, है ना।
यही स्ट्रेटजी बना के आप लोग चलिए और एग्ज़ाम देने ज़रूर जाइए, क्योंकि इस बार चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, काफ़ी सारे लोग एब्सेंट होंगे, है ना। तो अगर आप लोग थोड़ी सी मेहनत करेंगे और थोड़ा सा हिम्मत और धैर्य रखेंगे तो ये सिलेक्शन प्री में आप लोगों का कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। इसी के साथ मैं आप लोगों से विदा लेता हूं और एक बार पुनः आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक बोलता हूं। Thank you.